दोस्तों बात करेंगे, देखिएगा आज फिर से देखिएगा कितने लोगों ने यहाँ पे लॉस रिकवरी करी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउन ट्रेंड बताया गया था और पाँच मिनट में डाउन ट्रेंड आया, तो बहुत सारे लोग लॉस रिकवर कर रहे हैं। आप भी करना चाहते हो तो ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। फ्री चैनल है टेलीग्राम का हमारे, और कोई भी पेड चैनल नहीं है। फेक चैनल से दूर रहिए, फ्रॉड चैनल से दूर रहिए, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया था। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि America के हालात अच्छे नहीं हैं, और जितने भी लोग ये कह रहे हैं आपसे कि बहुत मज़ा आ रहा है इस पर्टिकुलर लेवल पे, तो वो आपसे झूठ बोल रहे हैं अगर वो ऑप्शन बायर नहीं है, अगर वो ट्रेडर नहीं है तो। क्योंकि मज़ा किसी को नहीं आ सकता अगर वो ट्रेडर नहीं है तो। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि आपके स्टॉक में 16,800 से 18,000 का लेवल निफ्टी ने दिखा दिया है, तो इतने में आपके स्टॉक में कोई भी परिवर्तन नहीं आया है। आप पहले भी लॉस में थे, अभी भी लॉस में हैं। दिल पे हाथ रख के बोलिएगा ऐसा क्यों है? क्योंकि ये पंपिंग है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? America के हालात दिन देखिए डे बाय डे खराब होते चले जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ का जो बैंकिंग सिस्टम है, जो एक तरीके से यहाँ की एन बी एफ सीज या फिर देखिएगा यहाँ के जमींदारों की तरह काम करता है कि लाइक कोई भी बैंक वहाँ खोल सकता है, तो उस बैंकिंग सिस्टम पे आँच आने लगी है। और बैंकिंग सिस्टम का जो हीट होता है ना, वो अभी आपने देखा नहीं है। वो 2008 में आया था, तो हीट है काफ़ी अभी। तो इसीलिए कह रहे हैं इन पर्टिकुलर लेवल पे इन्वेस्टमेंट की मत सोचिएगा कि इन पर्टिकुलर लेवल पे आप स्टॉक्स बाय करने लगे, या फिर देखिएगा कोई भी सेक्टर में बाइंग करने लगे, या फिर म्यूचुअल फंड में पैसा डालने लगे। नहीं, क्योंकि आपको पता है कि कॉर्पोरेट अर्निंग अच्छी आ नहीं रही है, कोई भी ऐसा सेक्टर है नहीं जो देखेगा मंदी से देखेगा रिफ्लेक्ट नहीं होगा। अगर ग्लोबल लेवल पे देखेगा डिमांड नहीं बनेगी तो डोमेस्टिक लेवल पे कंपनियों की अर्निंग नहीं बढ़ेंगे। और आप देखेंगे बिटकॉइन और यहाँ पे आज काफ़ी ज़्यादा देखिएगा मार भी है, और आप देख सकते हैं बिल्कुल फुल फ्लेज में यहाँ पे बिटकॉइन में, सॉरी क्रिप्टोज में गिरावट है फुल फ्लेज में छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट की। तो America में तो देखिएगा America को पैनिक फॉल तो हो रहा है, कभी बैंक डूब जाता है तो कभी इकॉनमी में देखिएगा कोई डिमांड नहीं है, कभी समथिंग देखिएगा कोई डेटा आ जाता है और फेड आने वाला है। तो America में तो देखिएगा अभी कोई भी अच्छी अपडेट नहीं है, America में तो टोटली पंपिंग चल रही है। और America अगर गिरने वाला है, America के stock market अगर गिरने वाला है, तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि इंडियन stock market पे भी हीट दिखेगा, क्योंकि ये देखिएगा यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं पूरी अच्छी तरीके से कि यूएस में देखिएगा बॉन्ड यील्ड फिर से बढ़ना शुरू हो गई है और यहाँ पे टू ईयर बॉन्ड यील्ड तीन परसेंट अप है।
तीन परसेंट। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब तक स्टॉक्स में बाइंग ना आए, जब तक मिड कैप भागे ना, जब तक स्मॉल कैप भागे ना, जब तक ब्लू चिप ही भागे कम से कम, कहीं तो दिखे कि हाँ रिटर्न बन रहा है ना। आईटी में रिटर्न बन रहे हैं, ना मेटल में बन रहे हैं, ना क्रूड ऑयल में बन रहे हैं, ना देखिएगा ऑटो में बन रहे हैं, ना एफएमसीजी में बन रहे हैं। तो कौन से स्टॉक में आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया है कि आपको मजा आ रहा है? तो ये एक्चुअल फिगर है कि stock market में ट्रेडर को मजा आ रहा है केवल, इसके अलावा किसी को मजा नहीं आ रहा है। वो भी इंट्राडे ट्रेडर है तो, वरना बीटीएसटी में अगर आप जाएंगे तो वहां पे भी आपके प्रीमियम डिके हो रहे हैं। आज पूरा दिन प्रीमियम डिके हुए हैं। जिन लोगों ने बारह बजे के बाद ट्रेड करा है उनका केवल प्रीमियम डिके हुआ है और कुछ भी नहीं। तो इसीलिए कहते हैं एक्चुअल रियलिटी पे रहिए, किसी की बात सुन के कोई काम मत करिए। और आप देख सकते हैं वेस्टर्न कंट्रीज में भी अभी इस चीज़ का फियर है कि उन्हें इन्फ्लेशन को कम करने के लिए मल्टीपल रेट हाइक करने पड़ेंगे। तो अभी तो आपने कुछ भी नहीं देखा, अभी कुछ देखना बाकी है दो से तीन महीने में। तो काफ़ी बहुत सीरियस नोट पे मैं ये बता रहा हूँ कि देखिएगा अच्छे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करिए जब डिप मिले, अच्छे स्टॉक्स में जहां पे फ्यूचर है। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कल के लिए भी देखिएगा मेरा सिनेरियो वही रहेगा। अब आप कहते हो एफ I I की बाइंग, तो एफ I I की बाइंग देखिएगा फ्यूचर्स में प्रॉफिट भी बुक कर लेते हैं वो टाइम टू टाइम। ये देखिए आप फ्यूचर में वो time to time profit book कर रहे हैं और वो पूरे महीने में बाइंग कितनी कर रहे हैं ये देखिए, पूरे महीना महीना आज देखिएगा खत्म ऑलमोस्ट देखिएगा कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन है इस महीने का। तो आप समझ लीजिए कि ऐसे में जहां पे देखिएगा पूरे महीने में एफ I I जो इतने बड़े पैसे वाले हैं वो इतनी बाइंग कर रहे हैं, तो फिर कहां से स्टॉक्स में मोमेंटम आ जाएगा, कहां से stock market में एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो इसलिए कॉशियस रहिए इन पर्टिकुलर लेवल पे। और आप देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि निफ्टी फ्यूचर्स ने अठारह हज़ार का लेवल टच कर लिया है, बट मुझे लगता है कल भी मैंने आपको बताया था कि डाउ फ्यूचर्स फिर भी निगेटिव ही क्लोज होंगे इस पर्टिकुलर देखिएगा आज के ट्रेडिंग सेशन में एंड होते होते। कल भी मैंने बताया था डाउ फ्यूचर्स हंड्रेड टू हंड्रेड पॉइंट्स up थे, तब मैंने भी कहा था कि वहां पे मुझे लगता है कि पंपिंग करी जाती है, बट उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग भी लोग कर लेते हैं क्योंकि उन्हें पता है हालात America के अच्छे नहीं है और कभी भी बैंकों से रिलेटेड कोई भी अपडेट आ सकता है। तो दोनों की तरफ देखिएगा, यहाँ पे अगर आप देखिएगा ओपनिंग बहुत मायने रखेगी कल की, आपको ये पता है। कॉल साइड पे भी वर्क कर सकते हैं अगर फ्लैट ओपन हो जाता है सत्रह नौ सौ के पास, तो अगर फ्लैट ओपनिंग हो जाती है तो आप देखिएगा कॉल साइड पे वर्क कर सकते हैं। और अगर ऊपर की तरफ वर्क करते हैं, ऊपर की तरफ देखिएगा ओपनिंग होती है सत्रह नौ सौ साठ के पास या फिर अट्ठारह हज़ार के आसपास, तो पुट पर भी आप वर्क कर सकते हैं। तब ये बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस है, धीरे धीरे करके टच हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे अगर आपको देखिएगा सही एक ट्रेंड मिल गया, सही एक सेल ऑन राइज मिल गया, तो आपका प्रॉफिट बहुत तेजी से हो जाएगा। तो कल भी देखिएगा अगर 18,000 के आसपास खुल जाते हैं, सेल करिए पहले 15 मिनट में और देन आफ्टर दैट प्रॉफिट लेके एग्जिट हो जाइए। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो कल के लिए सिनेरियो बहुत इंपॉर्टेंट है। Nifty Bank में देखिएगा 43,000 का लेवल आपको पता है रेजिस्टेंस बन रहा है, तो 43,200 के लेवल पे अगर Nifty Bank कल देखने को मिलता है तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। 43,000 के लेवल पे भी देखने को मिलता है तो सेल कर सकते हैं। बयालीस आठ सौ चालीस पहला सपोर्ट है, 770 दूसरा सपोर्ट है, 660 तीसरा सपोर्ट है। तो इन पर्टिकुलर लेवल पे कल वर्क करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.